कैनेडा और भारत के बीच जुबानी जंग पूरी दुनिया में चर्चा का विशेव बनी हुई है ऐसा होना भी लाजमी है क्यूंकि दोनों ही देश वर्ल्ड्स टॉप टेन अर्थ विवस्थाओं में शामिल है और ताजा उथल पुथल का कहीं न कहीं एकोनोमी पर असर देखने को मिल सकता है हलाकि अगर कैनेडा की एकोनोमी की बात करें तो इसकी गाड़ी अमेरिका के भरोसे चलती है लेकिन भारत के साथ भी इसका बड़ा कारोबार है जिस पर संकत के बादल चाय नज़र आ रहे है कैनेडा की एकोनोमी दुनिया की टॉप टेन अर्थ विवस्थाओं में शामिल है IMF की वर्ल्ड एकोनोमी रैंकिंग 2023 लिस्ट के मुताबिक 2.2 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी के साथ ये नौवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था है प्रती व्यक्ति आये की बात करें तो कैनेडा की कैनेडा पर कैपिटा इंकम 46,260.71 डॉलर है देश की एकोनोमी में सबसे बड़ा योगदान प्राकृतिक संसाधनों के दोहन और निर्याद का है कैनेडा, अमेरिका, भारत समेत, बड़े देशों में कई जरूरी चीजों का निर्याद करता है कैनेडा के कुल एरिया में से एक बटा बारहा लैंड, खेती, किसानी के लिए उप्योक्त है हालाकि अगर इस सेक्टर से आने वाले रोजगार का देश की कुल वर्फोर्स में हिस्सा देखें तो ये 4 फिसदी का योगदान देता है वहीं कैनेडा के शेत्रफल का आधा हिस्सा जंगल है, ये शेत्र देश को लकडी, पल्प और कागस के लिए परियाप्त संसाधन उपलद कराता है और बाकी उत्पादों के संग्त निर्यात की तुल्ना में Forest Products कैनेडा के निर्यात व्यपार का एक बड़ा हिस्सा है तागस और पल्प के निर्यात में कैनेडा टॉप लेवल पर है कैनेडा खनिच संसाधनों यानी Mineral Resources से सम्रिध है बड़े एरिया को कवर करने वाले कैनेडियन शील्ड, वेस्टरन, कॉडिलेरा और अपलाचियंस के चटानों में बड़े खनिज भंडार है उत्तरी कनडा की ग्रोथ में माइनिंग एक प्रमुख कारक है कैनेडा लंबे समय से यूरेनियम, जिंक, निकल, पोटाश, सलफर, कैडमियम और टाइटेनियम की प्रोडक्शन में दुनिया के टॉप प्लेयर्स में शामिल है इसके अलावा लोहा, कोईला, पेट्रोलियन, सोना, तामबा, चांदी, सीशा समेत बाकी मटीरियल्स का भी प्रमुख उत्पादत है इसके अलावा देश के उत्तरी शेत्र में डाइमेंड माइनिंग का भी एहम रोल है कैनेडा हाइडरो एलेक्ट्रिक पावर से भरपूर देश है इसमें दुनिया की कुल हाइडरो एलेक्ट्रिक उतपादन शंता का लगभग 6 हिस्सा है इसके अलावा देश के कुल ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट में लगभग पांचवा हिस्सा मैनुफैक्टरिंग सेक्टर का है। ये सेक्टर कैनेडा की कुल वर्कफोर्स में से करीब एक साथवे हिस्से को रोजगार देने का कान करता है। अगर कैनेडा से दूसरे देशों को किये जाने वाले एक्सपोर्ट के आकणों को देखें तो पता चलता है कि देश अपने यहां उत्पादित जादा प्रोडक्ट के लिए सबसे जादा अमेरिका पर निर्भर है। साल 2021 में कैनेडा ने सबसे जादा 75.6 फीसदी निर्यात यानि की एक्सपोर्ट अमेरिका को किया है। जबकि कैनेडा ने भारत को 2022-23 में 4.5 अरफ डॉलर का सामान एक्सपोर्ट किया। इसे पांचवे से तीसरे पाइदान पर पहुंचाने का लक्षे तैय किया है। वहीं कैनेडा इस लिस्ट में 9 पाइदान पर शामिल है। पिलहाल इस वीडियो में इतना ही देश दुनिया से जुड़ी तमाम न्यूज अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें सहारा समय के डिजिटल प्लाटपॉर्म के साथ धन्यवाद। झाल कि का यजिए आप जुड़े।